साइबर ठगी नित नए मामले नित नए आयामों पर जा रही है और पुलिस जो है वो इतनी लचर है कि जालोर के पुलिस अधीक्षक को ही ठगने का प्रयास कर लिया साइबर ठगों ने। जालोर की एसपी की पत्नी को साइबर अरेस्ट कर लिया। जी हाँ, आप जान के हैरत में पड़ेंगे कि एक पुलिस अधीक्षक की पत्नी साइबर अरेस्ट का शिकार होते होते बची। उन्होंने अपनी सूझबूझ और जो है वो सजगता से इस बड़ी दुर्घटना या बड़े अपराध को होने से रोका है, लेकिन यह बड़े पैमाने पे बुजुर्गों के साथ हो रहा है। आप अगर बैठे हैं, आपके पास फोन आता है कि आपका कोई पार्सल है और इस पार्सल के अंदर अवैध ड्रग्स रखा हुआ है, जैसे कि आपने अमेज़ॉन से, फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है और वह आपके घर तक वह पार्सल पहुंचना है, आप ट्रैक कर रहे हैं और इसी बीच आपके पास फ़ोन आता है कि ये जो पार्सल है इसको पुलिस ने पकड़ लिया है और इसके अंदर हेरोइन जैसा ड्रग्स या कोकीन जैसा ड्रग या अफीम जैसा ड्रग रखा हुआ है और आपके खिलाफ मामला दर्ज हो गया है, थाने आइए आप तत्काल। तो ऐसा डरा के लोगों से इसे डिजिटल अरेस्ट कहा जाता है। तो जालोर जिले में पुलिस अधीक्षक की पत्नी को ही ठगने का प्रयास किया। अरेस्ट का माहौल ऐसे बनाया गया कि एसपी जो ज्ञानचंद्र यादव है उनके बेटे बिट्स पिलानी में पढ़ते हैं, बिट्स में पढ़ते हैं। तो एक ठग ने कहा कि आपका बेटा जो है वो आ, क्या कहते हैं, हमारी स्थिति जो है साइबर अरेस्ट वाली स्थिति जो है उसके अंदर है, लेकिन एसपी की पत्नी जो है वो इस सतर्कता और सूझबूझ बरतती हैं और कॉल को काट के अपने बेटे से तत्काल संपर्क करती है, स्थिति की पुष्टि करती है। क्या पूरा मामला था उसको पुलिस अधीक्षक ही बता रहे हैं, सुनते हैं पुलिस अधीक्षक के मुंह से कि क्या मामला था और उससे कैसे बचा।
किसी संस्था या किसी एजेंसी से बोल रहा हूँ, आपका बेटा या बेटी हमारे कब्जे में है, तो आप उस पर तुरंत पुलिस को इतला दें, उसमें पैनिक नहीं करें, परिवार पैनिक नहीं हो, क्योंकि इस तरह के साइबर ठगों ने डिजिटल अरेस्ट के माध्यम से बड़ा अवैध रूप से पैसा इकट्ठा करने का, एकत्रित करने का और लोगों को ठगी करने का काम नई एक तरीका अपनाया है।
आपसे अपील करते हैं कि इस तरह की अगर आपके परिजनों को आ, किसी तरह की उपहति या किसी तरह की जो है वो संकट में बताते हुए पैसे मांगे, या वो लोग जो है वो आपकी पूरी डिटेल रखते हैं, आपके अकाउंट्स डिटेल, आपकी लास्ट ट्रांजैक्शन वगैरह ये वो, और आपसे एक बड़ा जो है वो ट्रांजैक्शन करवा सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मामले आ रहे हैं, आप इसमें सतर्क रहें, सावधान रहें और जब भी आपको ऐसा कुछ लगे निकटवर्ती पुलिस थाने में संपर्क करें।